आदमी पार्टी के नेता मेरे गुरू अर्विन केजरिवाल जी का धन्यवाद करना चाहती हूँ जिनोंने मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी और इस जिम्मेदारी के लिए मुझे भरोसा किया ये सिर्वाम आदनी पार्टी में हो सकता है अर्विन केजरीवाल जी के नित्रित्व में हो सकता है कि एक first time politician एक राज्य की मुख्यमंत्री बने मैं एक सामान्य परिवार से आती हूँ शायद किसी और पार्टी में होती तो चुनार की टिकेट भी नहीं में होती दिल्ली के लोगफ्रिय मुख्यमंत्री मेरे बड़े भाई अर्विन केजरीवाल जी आज इस्तीफा दे रहे हैं तो दिल्ली के लोग आम आदनी पार्टी के विधायक और मैं अगले कुछ महीनों तक चुनाव तक मुख्यमंत्री होने की नाते अब एक ही उद्वेश से काम करेंगे कि हमें अर्विन केजरीवाल जी को फिर से दिल्ली का मुख्यमंत्री बनाना जब तक मैं इस बड़ी जिम्मेदारी को संभाल रही हूँ मेरा एक ही मकसद रहेगा मुझे पता है कि भार्टीय जनता पाटी मुझे पता है कि वो दिल्ली वालों के फ्री बिजली रोकने की कोशिश करेंगे मुझे पता है वो दिल्ली वालों के हस्पताल में फ्री दवाईयां रोकने की कोशिश करेंगे मुझे पता है वो महला क्लिनिक बंद करने की कोशिश करेंगे मुझे पता है वो सरकारी स्कूलों को खराब करने की कोशिश करें तो अगले कुछ महीने तक जब तक ये जिम्मेदारी मेरे पास है मैं दिल्ली की लोगों की रक्षा करने की कोशिश करूँगी और अर्वन केजरिवाल जी के मार्व दर्शन में दिल्ली की सरकार चलाओगी मेरा अपने सभी कारेकरताओं से, सभी विधायक साथियों से, दिल्ली के लोगों से बस एक ही अनुरोष है आप मैंसे कोई मुझे बढ़ाई मत पीचिएगा आप मैंसे कोई मुझे माला मत पहनाईएगा क्योंकि मेरे लिए और मुझे लगता है सभी दिल्ली वालों के लिए ये एक बहुत दुख की घड़ी है कि दिल्ली के चहेते मुख्यमंत्री को आज नियाज इस्तिफादिया